और अब लखनू से बड़ी खबर आपको बतादे कि आज कारक्रमों में शामिल हूंगे सीम योगी आदितनाथ सुभा साड़े दस बजे कोविड के संबंद में सीम योगी बाठक करेंगे और उसके बाद लोग भवन में सीम योगी आदितनाथ टीम नाइन के साथ आज बाठ करने वाले हैं सुभा साड़े ग्यारे बजे एक प्रस्तूती करण देखेंगे सीम योगी आदितनाथ लता मंगेशकर चौक आयोध्या की संबंद में प्रिजेंटेशन आज मुख्यमंत्री देखने वाले हैं दोपर बारा बजे आयोध्या में तमाम परियोजना का ऑले कर यह बताय जा रहा है मल्टी लेबल पार्किन के निर्मार पर योजना पर प्रिजेंटेशन आयोध्या की कल्चिरल हैज को लेकर प्रिजेंटेशन होगा प्रस्तावित सियम नव्सरजित नगर निकाय योजना की बैठक और दोपर साड़े बारा बजे लोगझ भव अधितनाथ के रहने वाले हैं सुबह साड़े-दस बजे से इन तमाम कारक्रमों की शुरॉत होने वाली है और जैसा कि मुख्यमंत्री योगी आधितनाथ टीम नाइन के साथ नियमित जो बैठक करते हैं सबसे पहले वो बैठक होगी साड़े-दस बजे का समय बताया जा रहा है जब टीम नाइन के साथ में बैठक करेंगे इसके अलावा लता मंगेश का चौक और आयोध्या को लेकर प्रिजेंटेशन जो तयार किया गया है वो भी मुख्यमंत्री आज देखने वाले हैं तमाम जो प्रजेक्ट हैं उनका प्रिजेंटेशन मुख्यमंत्री आज लेने बाले हैं तो यह तमाम कार्क्रम मुख्यमंत्री की आज रहेंगे तो सुबह साड़े-दस बजे से मुख्यमंत्री के कार्क्रमों की शुरुवात हो जाएगी दरसली कार्कुम नहीं बल्कि एक बैठक जो नियमित तोर पर मुख्यमंत्री लेते हैं हर रोज का समय रह का आज देखने वाले हैं कि मल्टी लेवल लेवल पार्किंग के निर्मान पर एक प्रिजेंटेशन तयार किया गया वो भी देखेंगे इसके लाबा नवस्रजित नगर निकाय योजना की बैठ़क भी लेने वाले हैं दूपर साड़े बारा बजे लोगभावन में ये बैठ देखेंगे सबसेपहले टीम नाइन के साथ बाठक और उसके बाद साड़े ग्या कि प्रॉड करंट यानि कि प्रेजेंटेशन मुख्यमंत्री देखेंगे आई उardhya कि संबंद में भी इक प्रेजेंटेशन तयार किया गया है उसको भी फि मुख्यमंत्री देखने वाल झाल झाल